सालों बाद Jiah Khan मामले की सुनवाई मुंबई कोर्ट में आज हो गई है। sooraj pancholi कोर्ट में नजर आए। मीडिया ने सूरज से सवाल किए पर सूरज ने कुछ जवाब नहीं दिया। Jiah Khan की मां ने उनके बॉयफ्रेंड सूरज पर इल्जाम लगाया था कि सूरज ने ही जिया को आत्महत्या के लिए उकसाया है, जिसके बाद सूरज को गिरफ्तार कर लिया गया था, पर अब उन्हें बरी कर दिया गया है। Jiah Khan मामले में सीबीआई अदालत के जज सैयद ने कहा है, सबूतों की कमी के कारण यह अदालत sooraj pancholi को दोषी नहीं ठहरा सकती है, इसलिए इन्हें बरी किया जाता है। Jiah Khan ने अपने लेटर में लिखा था, मुझे नहीं पता था कि तुमसे यह कैसे कहूँ, लेकिन मैं अब यह कहती हूँ क्योंकि मेरे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। मैं पहले ही सब कुछ खो चुकी हूँ। अगर आप इसे पढ़ रहे हैं तो हो सकता है मैं पहले ही जा चुकी हूँ या जाने वाली हूँ। मैं अंदर से टूट चुकी हूँ। आप ये नहीं जानते होंगे, लेकिन आपने मुझे इस हद तक प्रभावित कर दिया है कि मैं आपसे प्यार करने में खुद को खो बैठी। फिर भी तुमने मुझे रोज सताया। इन दिनों मुझे कोई लाइट नहीं दिखती, मैं जागना नहीं चाहती। एक वक्त था जब मैं अपनी लाइफ और फ्यूचर तुम्हारे साथ देखती थी, लेकिन तुमने मेरे सपनों को चकनाचूर कर दिया। इस वीडियो पर आप सभी अपनी राय हमारे साथ comment बॉक्स में शेयर जरूर कीजिए और इस चैनल के साथ में बने रहिए।